नमस्कार दोस्तों, मैं Abhinav Rai एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल knowledge world में। ओके, knowledge world में। और आज हम लोग इस पे टॉप 50 क्वेश्चंस का जो क्वेश्चन लाए हैं वो लाए हैं किससे रिलेटेड, भारत की मिट्टियों से रिलेटेड। ओके, किससे रिलेटेड लेके आए हैं, भारत की मिट्टियों से, यानी सॉइल ऑफ इंडिया से लेके आए हैं। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा बनने के चांसेस जो होते हैं वो बढ़ते हैं। वहीं से मैं सेगमेंट से लेके भी आता हूँ, टॉपिक वाइज आपको पढ़ाता हूँ, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखिए। उससे रिलेटेड कोई भी बाहर से क्वेश्चन नहीं आएंगे। जो जिस रिलेटेड से हमने क्वेश्चन दे दिया है, चाहे वो मिट्टी हो, चाहे पर्वतीय स्थान हो, चाहे नदियाँ हो, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं बनते हैं। ओके, और सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। अगर आप एक से दो बार कर लेते हैं तो आप पेपर में मैक्सिमम क्वेश्चन करके आएंगे। ओके, तो चलिए आज हम लोग देखते हैं समय न गंवाते हुए। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं? चार प्रकार की, पाँच प्रकार की, छः प्रकार की, आठ प्रकार की। कितने प्रकार की? आठ प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं। ओके, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में आठ प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं। कौन कौन सी मिट्टी पाई जाती है? देखिए, पहला है जलोढ़ मिट्टी यानी एलुवियल सॉइल, दूसरा है काली मिट्टी यानी ब्लैक सॉइल, तीसरा है लाल मिट्टी रेड सॉइल, फोर्थ है लेटराइट मिट्टी, ओके, फिफ्थ है पर्वतीय मिट्टी यानी माउंटेन सॉइल, सिक्स है मरुस्थलीय मिट्टी यानी डेजर्ट सॉइल, सिक्स क्या है मरुस्थलीय मिट्टी डेजर्ट सॉइल, सेवन है लवणीय मिट्टी यानी सेलाइन, और एट है पीट या दलदली मिट्टी यानी पीट सॉइल। ओके, तो ये आठ प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं जो किसके अनुसार, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार। ओके, नेक्स्ट है क्षेत्रीय विस्तार और कृषि के महत्व की दृष्टि से भारतीय मिट्टी के कितने प्रमुख वर्ग हैं? क्षेत्रीय विस्तार और कृषि में महत्व की दृष्टि से भारतीय मिट्टियों में कितने प्रमुख वर्ग हैं? दो, तीन, चार या पाँच। तो क्षेत्रीय विस्तार और कृषि के महत्व को ध्यान में रखते हुए मैं बता दूं कि ये चार प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। ओके, कितने प्रकार की? चार प्रकार की मिट्टियाँ। पहली होती है जलोढ़ मिट्टी, दूसरी होती है लाल मिट्टी, तीसरी होती है काली मिट्टी और चौथी होती है लेटराइट मिट्टी। ओके, तो कृषि के महत्व को ध्यान में रखते हुए चार मिट्टियाँ होती हैं। अनुसंधान के आधार पर आठ मिट्टियाँ होती हैं। ओके, नेक्स्ट है भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? लाल, काली, जलोढ़ या लेटराइट। तो याद देखिए कौन सी सबसे महत्वपूर्ण मिट्टी होगी? जलोढ़ मिट्टी। ओके, जलोढ़ मिट्टी एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो खेतियाँ ज़्यादा से ज़्यादा फर्टाइल लैंड होती है, एग्रीकल्चर ज़्यादा होता है, वो जलोढ़ मिट्टी होती है। भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? जलोढ़, काली, लाल या लेटराइट। ओके, किस प्रकार की मिट्टी पे सबसे ज़्यादा संख्या में पाया जाता है, वो है क्या? जलोढ़ मिट्टी। ओके, कौन सी है? जलोढ़ मिट्टी भारत में सबसे ज़्यादा एरिया में क्षेत्रफल में पाया जाता है। करीब करीब 43.7 परसेंट, 43.7% क्षेत्रफल में पाया जाता है अगर हम पूरा भारत का जोड़ ले तो। ओके, नेक्स्ट, क्षेत्रफल के आधार पर भारत में भारत की मिट्टियों का सही अवरोही क्रम कौन सा होगा, है ना? क्षेत्रफल की दृष्टि से जलोढ़ काली लाल लेटराइट, जलोढ़ लाल काली लेटराइट, लाल जलोढ़ काली लेटराइट या काली जलोढ़ लाल लेटराइट। तो अभी मैंने देखा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा कौन है, तो वो है जलोढ़। ओके, तो जलोढ़ यानी ये दोनों तो बिल्कुल कट जाएंगे, ये तो है ही नहीं, काला काली और लाल तो आगे है ही नहीं, तो जलोढ़ मिट्टी है। जलोढ़ के बाद कौन सी है? जलोढ़ के बाद लाल मिट्टी है। ओके, जलोढ़ के बाद कौन सी मिट्टी है? लाल मिट्टी, यानी बी ऑप्शन सही है। जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, काली मिट्टी और लेटराइट मिट्टी। ओके, तो ये सही अवरोही क्रम है। नेक्स्ट है, भारत के विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं, इसका प्रमुख कारण क्या है? जलवायु एवं संरचना की विविधता, बी ऑप्शन है संरचना एवं उच्चावच की विविधता, सी ऑप्शन है जलवायु एवं उच्चावच की विविधता, डी ऑप्शन जलवायु संरचना एवं उच्चावच की विविधता। ओके, तो कौन सी विविधता है? तो यह देखिए डी ऑप्शन है, यानी इसमें क्लाइमेट भी इफेक्ट करता है, उसके स्ट्रक्चर भी इफेक्ट करता है, और उसका जो हाइट एंड डिस्टेंस है, जो हाइट एंड लोएस्ट वाला है भाग है, उच्चावच जो विविधता है, उस पर भी मिट्टियाँ क्या करती है, डिफर करती हैं। ओके, नेक्स्ट है, तटीय मैदान और उत्तर भारत के मैदान में उत्कृष्ट मृदा है, है ना। तटीय मैदानों और उत्तर भारत के मैदानों में उत्कृष्ट मृदा कौन सी है? जलोढ़, रुच, रुक्ष यानी शुष्क, काली, लाल। ओके, तो कौन सी मिट्टी है जो तटीय भारत के मैदानों में पाई जाती है? यानी तटीय कौन, ये वाला हिसाब जो तट का रेखा है, ये वाला में कौन सी मृदा पाई जाती है? तो याद देखिए कौन सी मृदा है, जलोढ़ मृदा। ओके, कौन सी मिट्टी है, सॉइल है, जलोढ़ यानी एलुवियल सॉइल है। ओके, नेक्स्ट है, नवीन जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? नवीन जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? खादर, बांगर, कल्लर या रेगुड़। ओके, तो नई नई ज़मीन जो है, नई मिट्टी जैसे नदियाँ ला रही हैं और नई नई बिछा के क्या कर रही हैं, नया यहाँ पे बना रही हैं मिट्टी, उस मिट्टी को क्या कहते हैं? उस मिट्टी को कहते हैं खादर। क्या कहते हैं? खादर। और यही चीज़ जब पुरानी हो जाती है, बहुत पुरानी मिट्टी हो जाती है, उसको कहते हैं बांगर। ओके, क्या होता है, जो पुरानी हो जाती है उसको कहते हैं बांगर, और जो नई मिट्टी होती है उसको कहते हैं खादर। ठीक, तो ये याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी के अन्य नाम किस नाम से जाना जाता है? पुरानी जलोढ़ मिट्टी, अभी भी, भी मैंने बताया भी है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? खादर, बांगर, कल्लर या रेगुड़। तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? बांगर के नाम से। नेक्स्ट है, भारत के उत्तरी मैदान की मृदा सामान्यतः कैसी बनी है? भारत के उत्तरी मैदान की मृदा सामान्यतः कैसी बनी है? तलावचन से, तलोचन से, स्वस्थ अपचयन द्वारा या अपरदन द्वारा। ओके, तो कैसे बनती है? या देखिए तलोचन से। कैसे? तलोचन से। ओके, तो यानी तलोचन का मतलब होता है कि जब कोई माउंटेन है, ओके, और माउंटेन से जो चीज़ें टूट के यहाँ बिखरती हैं, यहाँ इकट्ठा होती हैं, इसको तलोचन कहते हैं। क्या कहते हैं? तलोचन कहते हैं, ठीक है। तो उत्तरी मैदान की मृदा सामान्यतः ऐसे ही बनी है, यानी पहाड़ों के टूटने फूटने से और नदियों द्वारा बहा के ले आने से और ले जाके एक तरह इकट्ठा करने से क्या बनती है? तलोचन से, यही तलोचन कहलाता है। और इकट्ठा करके बनने से क्या बनती है? मैदान, ठीक है। तो उत्तरी भारत की जो मैदान है वो इसी तरह से बनी है, ओके। नेक्स्ट है ग्यारह, गंगा के जलोढ़ मिट्टी की भूमि सतह के नीचे है लगभग, गंगा के जलोढ़ मिट्टी की भूमि सतह के नीचे है लगभग कितना भूमि सतह से नीचे पानी है? छः सौ, छः हज़ार आठ सौ या सौ, ओके। तो कहाँ तक है? तो याद देखिए 600 मीटर तक पानी आराम से मिल जाता है। गंगा के जलोढ़ मिट्टी में भूमि की सतह के नीचे कितना मीटर तक है? 600 मीटर तक, ओके। नेक्स्ट है गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाती है? बांगर, खादर, कल्लर या रिगुड़, ओके। तो पुरानी कछारी मिट्टी पूछा है और पुरानी मिट्टी क्या कहलाता है? बांगर। क्या कहलाता है? बांगर, ओके। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता किसके लिए होती है? काले मिट्टी के लिए, लाल मिट्टी के लिए, जलोढ़ मिट्टी के लिए, लेटराइट मिट्टी के लिए। तो याद रखिए किसके लिए सबसे ज़्यादा न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? जलोढ़ मिट्टी के लिए। जलोढ़ मिट्टी फर्टाइल होता है, नदियों द्वारा लाई गई भूमि से होता है, काफ़ी ह्यूमस होते हैं इसमें, इसलिए क्या होता है, ये फर्टाइल होता है, ओके। नेक्स्ट है गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाती है? भांवर, बांगर, खादर या तराई। तो पुरानी मिट्टी किसको कहते हैं? बांगर को। किसको कहते हैं? बांगर को, ओके। सिंपल सा क्वेश्चन है, कई बार क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं और तरह तरह के बदल बदल के यही चीज़ बार बार पूछता है। भारत में समस्त स्थल भाग का कितना प्रतिशत जलोढ़ मिट्टी से ढका है? ओके, क्या पूछा है? समस्त स्थल भाग का कितना प्रतिशत जलोढ़ मिट्टी से ढका है? बीस परसेंट, चौबीस परसेंट, उनतीस परसेंट, तैंतीस परसेंट। तो ये है चौबीस परसेंट। कितने परसेंट है? चौबीस परसेंट पे समस्त स्थल भाग का कितना प्रतिशत जलोढ़ मिट्टी का ढका हुआ है? चौबीस परसेंट, ओके। समस्त स्थल भाग में चौबीस परसेंट है। अगर हम ऐसे देखें तो कितना परसेंट हो जाता है? Forty three point seven percent. इतना याद रखिएगा, forty three point seven percent भाग पे क्या है? जलोढ़ मिट्टी है। लेकिन अगर समस्त स्थल मंडल के पूछ लें कि कितना प्रतिशत भाग पे क्या है जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है, तो ट्वेंटी फोर परसेंट पे, ओके। नेक्स्ट है जलोढ़ मिट्टी में जब जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चीका की मात्रा लगभग बराबर होती है तो क्या नाम दिया जाता है? ओके, क्या पूछा है? जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चीका की मात्रा लगभग बराबर होती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है? रेह, कल्लर, रेगुड़ या दोमट, ओके। तो उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं दोमट मिट्टी। क्या कहते हैं? दोमट मिट्टी। यानी बालू के कण और चीका की मात्रा, चीका मतलब महीन महीन चीज़ें और एक साथ मिल जाती हैं और इस सबको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं दोमट मिट्टी। क्या कहते हैं? दोमट मिट्टी, ओके। नेक्स्ट है भारत में पाई जाने वाली कौन सी मिट्टी क्रेस्टोसियस युग में दरारी उद्भेदन से निक्षेपित पदार्थों से बनी है? ठीक है, क्रेस्टेशियन युग होता है, वहाँ पे पूछा है कि कौन सी मिट्टी जो है उसके टूटने फूटने से निक्षेपित पदार्थों से बना है। लेटराइट मिट्टी, काली मिट्टी, क्षारीय मिट्टी या बलुई मिट्टी, ओके।
तो कौन सी मिट्टी है? ये याद रखिए, काली मिट्टी, ठीक है, काली मिट्टी। उद्भेदन का मतलब होता है क्या करना, बाहर से जो लावा है उसके निकलने से और उसके निक्षेपण से क्या बनता है, मिट्टी बन जाती है पूरे एरिया में, इसको कहते हैं क्या, काली मिट्टी, ठीक है। क्रेस्टियस युग में बना था ये, बहुत पुराने युग में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है? कौन सी मिट्टी है जो प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है? काली मिट्टी है, लेटराइट मिट्टी है, लाल मिट्टी है या जलोढ़ मिट्टी है? ओके, तो कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत यानी इस भारत में सबसे ज़्यादा पाई जाती है? तो यह देखिए कौन सी मिट्टी है, काली मिट्टी। ओके, कौन सी मिट्टी? काली मिट्टी है। नेक्स्ट है, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी है, तो सबको पता होगा कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी क्या होती है, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, चिकनी मिट्टी, लेटराइट मिट्टी। काली मिट्टी है ना, काली मिट्टी को कॉटन सॉइल भी कहते हैं। ओके, तो कॉटन सॉइल की वजह से भी फेमस है। नेक्स्ट है, लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लेटराइट मिट्टी? तो ये होता है काली मिट्टी। ओके, काली मिट्टी यानी नीचे से लावा जो निकला था और उसके ठंडे होने से और फैलने की वजह से क्या बनता है, एक मिट्टी का निर्माण हुआ, उसको कहते हैं क्या, ब्लैक सॉइल। क्या कहते हैं, ब्लैक सॉइल। ओके, तो यही क्या है, ब्लैक सॉइल है। ओके, तो काली मिट्टी, लावा के प्रवाह से किस निर्माण होता है, काली मिट्टी का। काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है कहाँ, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, गुजरात में, इन सभी में। ओके, तो काली मिट्टी का विस्तार इन सभी में पाया जाता है, है ना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, ये सभी क्षेत्र में क्या पाया जाता है, काली मिट्टी। रेगुड़ मृदा किसकी कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? रेगुड़ मृदा मूंगफली, कपास, तंबाकू, गन्ना। या देखिए रेगुड़ को ही ब्लैक सॉइल कहते हैं। रेगुड़ का दूसरा नाम, क्षेत्रीय नाम क्या है, ब्लैक सॉइल है। तो अब बता दीजिए, अब आसान हो गया, क्या है, कपास। ओके, कपास के लिए फेमस है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी जैव पदार्थ से भरपूर होती है? ओके, कौन सी मिट्टी जैव पदार्थ से भरपूर होती है? काली मिट्टी, मखरली मिट्टी, लाल मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी? तो जैव पदार्थों से भरपूर कौन सी मिट्टी होती है? काली मिट्टी। ओके, कौन सी मिट्टी? काली मिट्टी। नेक्स्ट है, काली मिट्टी के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? क्या पूछा है? असत्य पूछा है, सत्य नहीं, असत्य पूछा है। काली मिट्टी कपास की वृद्धि के लिए आदर्श होती है, ये तो सही है। इसमें आर्द्रता को अधिक समय तक धारण करने की क्षमता होती है, बिल्कुल सही है। सूखने पे काली मिट्टी में दरारें पड़ जाती हैं, बिल्कुल सही है। इसकी जुताई अधिक करनी पड़ती है, बिल्कुल नहीं, अगर मॉइस्चराइजर इतना होता है कि इसको जुताई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो असत्य पूछा था, यानी यही सही है। ओके, नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित मृदाओं में से कौन सी बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है? बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है लेटराइट मृदा, रेगुड़ मृदा, लाल मृदा या जलोढ़ मृदा। ओके, तो क्या पूछा है, कौन सी मृदा बेसाल्ट लावा के अपक्षय, यानी लावा के अपक्षय से कौन सी होगा, एक ही होगा, कौन, ब्लैक सॉइल। और ब्लैक सॉइल का क्षेत्रीय नाम क्या है, रेगुड़ मृदा। क्या होती है, रेगुड़ सॉइल। ठीक है, तो रेगुड़ सॉइल को भी ब्लैक सॉइल कहते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है 26, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लेटराइट मिट्टी। ओके, तो कौन सी मिट्टी, यानी सबसे ज़्यादा मॉइस्चराइजर रखने वाली जो मिट्टी होगी, सबसे ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करके रखने वाली मिट्टी में ही कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, तो वो कौन सी है? काली मिट्टी। ओके, कौन सी है? काली मिट्टी। नेक्स्ट है, भारत में काली और कपासी मिट्टी को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है? है ना, भारत में काली कपासी मिट्टी को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है? तराई, बांगर, खादर या रेगुड़। ओके, तो कौन सी है? रेगुड़ मिट्टी है। ओके, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मिट्टी के बारे में यह कहा जा सकता है कि इसकी जुताई स्वतः होती रहती है, यानी जुताई करने की जरूरत नहीं पड़ती? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी। ओके, तो कौन सी मिट्टी है? काली मिट्टी। काली मिट्टी इतनी मुलायम होती है, इतनी फर्टाइल होती है, मतलब मुलायम होती है जिसकी वजह से वो क्या होती है, बिना जुताई के भी काम चल जाता है, तो ये होती है काली मिट्टी। भारत में लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार पाया जाता है, कहाँ पे पाया जाता है लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार? तो ये है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु, राजस्थान एवं गुजरात। कहाँ पे? तो ये है आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु में। कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में। नेक्स्ट है, प्रायद्वीपीय भारत में क्षेत्रीय मृदा के निम्न प्रकारों में से कौन सा है? प्रायद्वीपीय भारत में क्षेत्रीय मृदा के निम्न प्रकारों में से कौन सा है? जलोढ़ मृदा, लाल और पीली मृदा, वन मृदा या खारी मृदा। ओके, तो किसके प्राइम पूछ रहा है? प्रायद्वीपीय भारत में क्षेत्रीय मृदा के निम्न प्रकार कौन कौन से हैं? लाल और पीली मृदा, लाल और पीली मृदा। ओके, नेक्स्ट है, तमिलनाडु के दो तिहाई क्षेत्रों पर किस मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? तमिलनाडु के दो तिहाई क्षेत्रों पर किस मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी। ओके, तो कौन सी मिट्टी है? लाल मिट्टी। ओके, कौन सी मिट्टी है? लाल मिट्टी, है ना। इस वाले क्षेत्र में, यानी ये जो वेस्टर्न घाट है और ये जो ईस्टर्न घाट है, इन दोनों के बीच का ये जो क्षेत्र है ये लाल मिट्टी का क्षेत्र है। ओके, यानी वृष्टि छाया प्रदेश में जितने अंदर आते हैं वो लाल मिट्टी पाए जाते हैं। ओके, तो ये वाला ध्यान रखिएगा, इस क्षेत्र को क्या कहते हैं? लाल मिट्टी प्रदेश, है ना। नेक्स्ट है, लाल मिट्टी के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? ठीक, लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण इसका रंग लाल होता है, बिल्कुल सही जवाब है ये। ठीक है, ये शुष्क और आर्द्र क्षेत्रों में पाया जाता है, शुष्क और आर्द्र क्षेत्रों में पाया जाता है, बिल्कुल सही है ये। ओके, नेक्स्ट है, ये अधिकांशतः तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में पाया जाता है, बिल्कुल साउथ के ही जो लैंड है वहीं पे पाया जाता है, प्रायद्वीपीय भारत में ज़्यादा से ज़्यादा पाया जाता है। यह मिट्टी नदी घाटियों में पाई जाती है, बिल्कुल गलत है, ये असत्य है, ये नदी घाटियों में नहीं पाई जाती, नदी घाटियों में पाई जाने वाली मिट्टी जलोढ़ मिट्टी होती है। और पूछा क्या है? असत्य, यानी यही राइट आंसर है। ओके, बाकी सब क्या है? सही है। नेक्स्ट है, लेटराइट मिट्टी महत्वपूर्ण रूप से पाई जाती है कहाँ पे? मालाबार तटीय क्षेत्र में, कोरोमंडल तटीय क्षेत्र में, बुंदेलखंड क्षेत्र में या बघेलखंड क्षेत्र में। ओके, तो कहाँ पे पाया जाता है? मालाबार तटीय क्षेत्र में। कहाँ पे? मालाबार तटीय क्षेत्र में। याद रखिए, लेटराइट मिट्टी वहाँ ज़्यादा पाई जाती है जहाँ पे बारिश बहुत होता है। ओके, बारिश बहुत ज़्यादा है, मालाबार तट है और इधर मेघालय के साइड है, इधर पश्चिम बंगाल के साइड में, तो ये जो एरिया है वहाँ पे लेटराइट मिट्टी बहुत ज़्यादा पाई जाती है। ओके, तो ये आपके आंसर में क्या होगा? मालाबार तट में। नेक्स्ट, किस मिट्टी में लोहे और एल्युमिनियम की ग्रंथियाँ पाई जाती है? लोहा और एल्युमिनियम, काली, जलोढ़, लाल, लेटराइट। तो लोहे और एल्युमिनियम की ग्रंथियाँ पाई जाती है लेटराइट मृदा में। कहाँ पाई जाती है? लेटराइट मृदा में। ओके, नेक्स्ट है लेटराइट मिट्टी का प्राधान्य है कौन? मालाबार तटीय प्रदेश, कोरोमंडल तटीय प्रदेश, बुंदेलखंड, बघेलखंड। तो लेटराइट मिट्टी का प्राधान्य है मालाबार तटीय प्रदेश। ओके, क्वेश्चन घूम जाते हैं, ऑप्शन वही रहते हैं, तो क्वेश्चन कई तरीके से पूछे गए हैं। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी मृदा समूह लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर है, होता जा रहा है, अनुर्वर यानी उर्वरक नहीं हो रहा है, इनफर्टाइल होता जाता है। मरुस्थलीय बालू, जलोढ़, पाइजोलिक या लेटराइट। ओके, तो कौन सा होता जा रहा है? लेटराइट, है ना। ज़्यादा बारिश होने के कारण लोहे का अतिरिक्तता बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है? लेटराइट अनुर्वरक होते जा रहा है, यानी इनफर्टाइल होता जा रहा है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी सूखे जाने पर ईंट की तरह कठोर और गीली होने पर दही की तरह लिपलिपी हो जाती है? बहुत ही गजब का क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ क्वेश्चन है, एसएससी में कई बार पूछा है ये। तो कौन सी मिट्टी सूख जाने पर ईंट की तरह कठोर और गीली होने पर दही की तरह लिपलिपी हो जाती है? तो याद देखिए लेटराइट मिट्टी। ओके, कौन सी मिट्टी? लेटराइट मिट्टी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? लेटराइट मिट्टी सामान्यतः अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। यह एक क्षारीय मिट्टी है। यह मिट्टी में मुख्यतः मोटे अनाज की खेती की जाती है। यह मिट्टी में चाय की भी कृषि की जाती है। तो ये पूछ रहा है कि कौन सा कथन असत्य है। तो ये देखिए, यह एक क्षारीय मिट्टी है, ये एक असत्य कथन है। ठीक है, यह एक क्षारीय मिट्टी है, यानी लेटराइट मिट्टी एक क्षारीय मिट्टी नहीं है, यह अम्लीय मिट्टी है। काफ़ी बारिश होने की वजह से यह मिट्टी होती है, तो ये क्या है? अम्लीय मिट्टी होती है, क्षारीय मिट्टी नहीं होती। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? दूसरा क्वेश्चन है, लेटराइट मिट्टी में सिलिका की अधिकता होती है, सूखे जाने पर मिट्टी ईंट की भांति कठोर हो जाती है, इस मिट्टी में लोहा और एल्युमिनियम की अधिकता होती है, यह मिट्टी की उर्वरा शक्ति कम होती है। ओके, तो क्या पूछा है? गलत क्वेश्चन पूछा है। तो यह देखिए, लेटराइट मिट्टी सिलिका की अधिकता होती है, ये गलत जवाब है। ठीक है, लेटराइट मिट्टी में आयरन की अधिकता होती है। किसकी अधिकता होती है? अभी कई बार क्वेश्चन पढ़ा है ना आप लोगों ने, किसकी अधिकता होती है? आयरन की अधिकता होती है, सिलिका की अधिकता नहीं होती। सिलिका की अधिकता जलोढ़ मिट्टी में होती है। ओके, भारत में कृषि और अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत की लगभग कितने प्रतिशत भूमि मृदा अपरदन की समस्या से प्रभावित है? पूछा है भारतीय कृषि और अनुसंधान परिषद के अनुसार कितनी मिट्टी ऐसी है जो मृदा अपरदन की समस्याओं से ग्रसित है, यानी अपरदन हो रहा है। तो यह देखिए कितने परसेंट, तो यह है साठ परसेंट। साठ परसेंट मृदा ऐसी है जो अपरदित हो चुकी है, इसमें फर्टिलिटी समाप्त हो चुकी है। ओके, अनुसंधान करके रिसर्च करके ये बताया गया है। नेक्स्ट, धान की खेती के लिए सर्वाधिक आदर्श मृदा कौन सी है? धान की खेती के लिए लेटराइट मृदा, लाल मृदा, जलोढ़ मृदा और काली मृदा कौन सी है? आराम से आप लोग बता सकते हो धान कहाँ होता है ज़्यादा से ज़्यादा, तो याद देखिए जलोढ़ मृदा। पानी में पानी चाहिए भी इसे, तो कहाँ है? जलोढ़ मृदा।
निम्नलिखित में से किस राज्य में लेटराइट मिट्टी पाई जाती है? महाराष्ट्र, राजस्थान, केरल या उत्तर प्रदेश। ओके, तो क्या पूछा है, कहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है? तो ये देखिए मालाबार तट पे ना, कहाँ होता है? मालाबार तट पे। अब मालाबार तट पे कौन है? केरल है ना। कौन सा राज्य है? केरल। नेक्स्ट है मृदा अपरदन रोका जा सकता है। मृदा अपरदन रोका जा सकता है अति चराई द्वारा, वनस्पति उन्मूलन द्वारा, वन रोपण द्वारा या पक्षी संख्या में वृद्धि द्वारा। ओके, तो इसको रोका जा सकता है, इसकी अपरदन को रोका जा सकता है। या देखिए पेड़ लगा के, है ना, क्या कर सकते हैं? पेड़ लगा के। और पेड़ कैसे लगाना है? वन रोपण करके। क्या करना है? वन रोपण करके। वनस्पति उन्मूलन द्वारा नहीं कर सकते, हमें क्या करना है? वन रोपण करना है, तभी जाके मृदा अपरदन को हम रोक पाएंगे। नेक्स्ट है रेगुड़ मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? रेगुड़ मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, ऊसर मिट्टी या मिश्रित लाल पीली मिट्टी। तो रेगुड़ मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? एक कई बार क्वेश्चन कर चुके हैं इसको हम लोग। क्या है? काली मिट्टी। और काली मिट्टी से क्वेश्चन बहुत बनते हैं, मैंने देखा है कई बार, नोटिस किया है एग्जामों में, यूपी टेट हो या आपके यूपीएसआई एसएससी हो, इसमें काली मिट्टी से क्वेश्चन बहुत बने हैं। ओके, नेक्स्ट है रेगुड़ मिट्टी में सबसे ज़्यादा क्या होती है, है ना, सबसे ज़्यादा कहाँ है? महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में या झारखंड में? तो कहाँ पे सबसे ज़्यादा? ये है महाराष्ट्र में। कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। ओके, महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा रेगुड़ मिट्टी यानी ब्लैक सॉइल है। निक्षालन और ऑक्सीकरण द्वारा निर्मित मृदा कौन सी होती है? निक्षालन या ऑक्सीकरण द्वारा कौन सी मृदा बहुत ज़्यादा होती है? तो पहाड़ी मिट्टी होती है, काली मिट्टी होती है, मखराला मिट्टी होती है, लाल मिट्टी होती है। निक्षालन या ऑक्सीकरण, याद देखिए निक्षालन मतलब बिल्कुल उसको धो देना, खंगार देना वाला हिसाब होता है, पानी से डाल डाल के बार बार, तो वो निक्षालन होता है। ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ा देते हैं, तो कौन सी मिट्टी में होती है? पहाड़ी, काली, मखराला मिट्टी या लाल मिट्टी? तो यह होती है मखराला मिट्टी। कौन सी होती है? मखराला मिट्टी। मखराला मिट्टी एक जलोढ़ मिट्टी का एक टाइप होता है। ओके, नेक्स्ट है निम्नलिखित अपरदन के प्रकार में से किसके कारण चंबल के खड्डे बने हैं? ओके, किसके कारण चंबल के खड्डे बने हैं? आस्फालन यानी स्लैश की वजह से, आस्टर यानी सीट की वजह से, क्षुद्र सरिता यानी रील की वजह से या अवनलिका गली की वजह से। ठीक है, तो चंबल की नदियाँ किसकी वजह से अपरदन होता है? तो चंबल देखिए, चंबल क्या होता है, कुछ इस तरह से बहती है। ठीक है, तो इसकी वजह से ये क्या होता है, यहाँ पे अपरदन होता है ये, ये एरिया में। तो ये किसकी वजह से होता है? अवनलिका यानी गुली की वजह से। ठीक है, किसकी वजह से? गुली की वजह से ये अपरदन होता है चंबल में। नेक्स्ट है मृदा अपरदन के उपचार यानी समुच्च क्षेत्र के किनाराबंदी, भू उपयोग का विनियमन, वृक्षों की कटाई। क्या करके हम मृदा अपरदन को रोक सकते हैं? यानी मृदा का जो टूट रहा है, फर्टिलिटी जो कट रही है, सॉइल इरोजन जो हो रहा है, उसको हम कैसे रोक सकते हैं? ओके, तो कैसे रोक सकते हैं? या देखिए हम समुच्च क्षेत्र का किनारा बंद कर दें, यानी जहां अपरदन हो रहा है अगर हम उस चीज़ को रोक दें तो वो बंद हो जाएगा। ठीक, भू उपयोग का विनियमन करके, यानी जो हम भू उपयोग कर रहे हैं ओके, क्या करना है, भू उपयोग कर रहे हैं उसको अगर हम रोक दें, ठीक है, तो भी हम रोक सकते हैं। वृक्षों की कटाई करके क्या अपरदन रोक सकते हैं? कभी नहीं, वृक्षों को लगा के हम रोक सकते हैं। तो तीसरा ऑप्शन तो गलत है, तो ऑप्शन क्या होगा, वन और टू ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट है, किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ की अधिकता होती है? किस प्रकार की मिट्टी में कार्बन की अधिकता होती है? पीट, काली, लेटराइट या लाल मिट्टी। किसमें होती है? काली मिट्टी में, बिल्कुल। कार्बन की अधिकता किसमें होगी? काली मिट्टी में। आज का लास्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली उपलब्ध मृदा का प्रकार है, कौन सा प्रकार है? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा मृदा कौन पाई जाती है? काली मिट्टी। ओके, तो आज के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन जो थे वो एंड हो गए। अगर आपको कैसा लगा एक बार लाइक करके कमेंट करके ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब करने के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए धन्यवाद। और आज के लिए इतना ही। अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। ओके, नमस्कार, धन्यवाद एंड हैप्पी होली।